स्टुडेंट्स, वेलकम टू माई चैनल, पोलराइजेशन आफ लाइट, इसके आज सेकेंड लेक्चर में, पोलराइड और मैलस का नियम, इसके बारे में हम डिटेल जानेंगे, तो पोलराइड होता क्या है, पोलराइड द्वी बर्णता पर अधारित एक ऐसी युक्ति है, जिसका उपयोग समतल धुरुवित प्रकास उत्पन करने के लिए किया जाता है, यह समतल धुरुवित प्रकास उत्पन करने की सबसे सरल, सस्ती, एवं ब्यापारिक में दी है, इसकी खोज 1852 में बैज्ञानिक हर्पेत ने किया था, जैसे इस फिगर में आप देख रहे होंगे कि यह और धुरुवित प्रकास है और यह पोलराइड की फिल्म है, यानि पोलराइड कस्टल है, इससे जब इस समतल धुरुवित प्रकास को गुजारा जाता है, पास आउट कराया जाता है, तो इसमें इसकी अक्ष के समानांतर जो कमपन के वेक्टर इनके होते हैं प्रकास के वे इसको पार कर जाते हैं और बाकी रोक लिये जाते हैं, तो इस प्रकार से और धुरुवित प्रकास से जो है धुरुवित प्रकास यानि समतल धुरुवित प्रकास जो है प्राप्त किया जाता है, पोलराइड फिल्म बना के लिए कुनेन आइडो सलफेट यानि हर्पेथ हाइट के सुक्ष्म क्रिस्टलों को नाइट्रो सेलूलोज की पतली चादर पर इस प्रकार फैला दिया जाता है कि सभी क्रिस्टलों की प्रकासिक अक्ष समाना अंतर रहें इस फिल्म को काच की दो पतली प्लेटों के बीच क्रिस्टल है और इसकी अक्ष के समाना अंतर जो प्रकास के वेक्टर होंगे यह इससे बाहर निकलेंगे और यहां पर हमें दिखाई देंगे तो जब अध्रुवित प्रकास पलराइट पराप्तित होता है तो यह फिल्म उन कंपनों को अवसोसित कर लेती है जो संचरन अक अक्ष के समाना अंतर होते हैं अतह पलराइट से निर्गत प्रकास समतल धुरुवित प्रकास होता है अब यह पलराइट दो प्रकार के होते हैं समानतर तथा करासित इस्तितियां इनकी दो होती है तो जब दो पलराइट एक की अक्ष दूसरे के समाना अंतर होती है तो जै यहां जो इसकी दूसरी स्थिती है एक की अक्ष और दूसरे की अक्ष एक दूसरे के लंबवत हैं तो यहां पर यह बीच वाला पोर्षन जो आप देख रहे हैं जो इसका intersection point है इस intersection point में आप देख रहे हैं कि यहां अक्ष एक दूसरे को की प्रकास को जाने नहीं देंगे त जिससे पहले पोलराइट से पार धुरुवित प्रकास दूसरे पोलराइट से भी पार कर जाता है अता निर्गत प्रकास प्राप्त होता है लेकिन जब क्रासित इस्थिती होती है तो दोनों पोलराइट की अप्षेक दूसरे के लंबोत होते हैं जिससे पहले पोलराइट से तो पार्ग कर जाता धुरुवित प्रकास, लेकिन दूसरे पॉलराइट द्वारा रोक लिया जाता है, जिसे निर्गत प्रकास सुन्य हो जाता है. पुलराइट के उपियोग बहुत से उपियोग हैं इसके पुलराइट का उपियोग समतल धुरुत प्रकास के उत्पादन एवं संसूचन में किया जाता है यानि उत्पादन और संसूचन Polaride से बने चसमे का परियोग चकाचाउंद से बचने के लिए किया जाता है Polaride का उपयोग मोटर कारों में चालक के सामने विंड स्क्रीन तथा कार की हेडलाइट के कवर पर किया जाता है पॉलराइट का उपयोग त्री डाइमेंशनल यानि त्री बीमिय चित्रों को देखने के लिए किया जाता है बादलों के असपस्ट फोटोग्राफ के लिए कैमरे के लेंस के आगे पॉलराइट लगाय जाता है पुलराइट का उप्योग वायुयान तथा रेलगारी की खिडकियों में प्रवेश करने वाले प्रकास को नियंतरित करने के लिए भी किया जाता है पुलराइट का उप्योग सुक्षमदर्सी में भी किया जाता है पुलराइट का उपियोग धात्मों के प्रकासिय गुणों का अध्यन करने तथा क्रिस्टलों के विसलेशन में किया जाता है तो अब ये पुलराइट से निर्गत प्रकास की जो तिब्रता होगी इसी पर आधारित है मैलस का नियम तो जब किसी धुरुवक से आने वाला पुर्णतर समतल धुरुवित प्रकास किसी विसलेशक पर गिरता है तो विसलेशक से निर्गत प्रकास की तिवरता विसलेशक की धुरुवण दिशा तथा विसलेशक पर आपतित प्रकास के बैदूत बेक्टर के बीच कोण की कोज्या के वर्ग के अनुकर्मानुपाती होता है तो यदि विसलेशक पर गिरने वाले समतल धुरुवण प्रकास की तिवरता आई नाट तथा विसलेशक वर धुरुवण की धुरुवण दिशा के बीच कोण थीटा हो तो विसलेशक से निर्गत प्रकास की तिवरता आई परपोर्सनल कासी स्क्वार थीटा यारी आई बरा पर यह दिखाया गया है कि जो A नाट है यह इसका कमपन है जो प्रकास आ रही है तो इसके अगर हम दो घटक कर दें तो जब दो घटक करेंगे तो इसमें जो है 36 घटक A नाट कास थीटा और उर्द घटक A नाट साइन थीटा यह बनेगा पोलराइट के वल अपनी संचरण अच्छे के समानांतर कमपन को ही निर्गत करता है यानि इसकी अक्ष इस प्रकार से है वाई वाई डैस के लांग तो A नाट साइन थीटा को रोक देगा लेकिन A कास थीटा को जो है यह जाने देगा तो इस प्रकार से जो निर्गत प्रकास का आयाम होगा A बराबर A नाट कास थीटा और प्रकास कीती बरता होती है I proportional I am का square तो A का square इसके जगह पर रखेंगे A not cast theta यानि ये बन जाएगा I not equals I not proportional A not square यानि initial वाला ये I proportional A not square cast square theta बन गया और शुरू में जब प्रकास किति बरता A not है तो उसी इस्तिति में I not proportional A not square अगर हम इन दोनों को divide कर दें I upon I not कर दें तो A not square cast square theta upon A not square A not square से cancel हो जाएगा तो बचेगा cast square theta यानि I equals to I not cast square theta तो ये मेलस लाका प्रूप भी हो गया पुलराइट को घुमाने पर निर्गत प्रकास किति बरता में परिवर्तन जब पुलराइट को घुमाते हैं तो प्रकास किति बरता परिवर्तन होता है वह किस प्रकार से होता है तो देखिए अगर हम theta को 1 h पर दिखाएं और निर्गत प्रकास किति बरता को y h पर दिखाएं तो ये देखिए ये इस प्रकार से 0 90 degree 180 270 और 360 तो 0 पर ये I not maximum मिला 90 पर 0 हो गया फिर 180 पर I not maximum मिला और फिर 270 पर 0 हो गया और फिर 370 पर maximum तो पोलराइट को एक चकर घुमाने पर दो बार तिखाएं अधिकतम तथा दो बार नियूनतम होती है यदि पोलराइट पर आप्तित प्रकास और धुर्वित हो तो निर्गत प्रकास किति बरता आधी हो जाती है यानि जब जो है निर्गत प्रकास किति बरता आई बराबर I not 802 थीटा होती है ये मैलस के नियम के अनुसार तो 802 थीटा का जो आउसत मान है वह होता है एक बटा दो अब इसमें सभी दिशाओं में समान रूप से कमपन करने वाले I not 802 थीटा और 802 थीटा का अउरेजमान 1 बाई 2 तो I not अपान 2 यानि किसी पोलराइट से जब अध्रमित प्रकास पास आउट होगा निर्गत होगा तो उसकी तिबरता I not by 2 होगी तो यहाँ पर I not है तो यहाँ पर जो मिलेगा वह I not अपान टो मिलेगा पोलराइट द्वारा सूचित प्रकास का संसूचन यानि कैसे हम जानेंगे कि जो प्रकास है वह अध्रूवित है आनिसिक रूप से ध्रूवित है या समतल ध्रूवित है तो यदि پोलराइट को घुमाने पर निर्गत प्रकास की तिवर्ता नियत रहती है तो आपतित प्रकास अधृवित होगा यदि पोलराइट को घुमाने पर निर्गत प्रकास की तिवर्ता दो बार अधिकतम तथा दो बार नियुन्तम यदि सुन्य हो जाती है तो प्रकास धृवित होगा और यदि Polaroid को घुमाने पर निर्गत प्रकास की तिवर्ता बदलती है तथा किसी विशेश इस्थिती में नियूंतम लेकिन असुन्य हो जाती है तो आपतित प्रकास आंसिक धुरुवित होगा धुरुवक तथा बिसलेसक प्लराइजर और एनलाइजर तो वह युक्ति जिसके द्वारा समतल धुरुवित प्रकास उत्पन किया जाता है धुरुवक कहलाता है और वह युक्ति जिसके द्वारा समतल धुरुवित प्रकास का संसूचन किया जाता है यानि वह उसको बिसले सकालाता है जैसे देखिए यह इसकी तिवरता है i0 पहले पोलराइट से जब यह निकलेगा तो i0 अपान 2 यह वही कंपन को उसी प्रकास के वेक्टर के कंपन को इससे बाहर जाने देगा जो यह इसकी अक्ष के समानांतर होगा अब देखिए इसकी अक्ष थोड़ा सा जुकी हुई है तो अब यह इसके और इसके साथ कुछ कोड बनाएगा तो यह अगर कोड थीटा है तो अब यहाँ पर i2 होगा यहाँ की जोतिवरता है i1 इन्टू कास स्क्वाइर थीटा तो यह जो है धुरुवक हो गया और यह बिसले सक हो गया जैसे देखिए यह धुरुवक और यह बिसले सक इन दोनों की i0 परकास की तीवरता है तो पहले पॉलराइट से मिलेगा i0 अपान टू और फिर second पॉलराइट यानि इस से मिलेगा इसके बाद वाले से अब यह तीवरता ली जाएगी इसके लिए जब हम यूज करेंगे second पॉलराइट के लिए तो पहले से जो निर्गत टीवरता है इस टीवरता को calculation मिलिया जाएगा धुरुवण की घटना से प्रकास तरंग की अनुपरस्त प्रकृत की पूस्टी हो जाती है और धुरुवण की घटना केवल प्रकास तरंगों में ही पाई जाती है ध्वनी तरंगों में नहीं पाई जाती है चलिए कुछ कोस्चन करते हैं दो पॉलराइट इस प्रकार रखे हैं कि उनकी धुरुवण दिशाओं के बीच 45 अंज का कोण है यदि पहले पॉलराइट पर साधारन प्रकास आपतित हो त खुरुवण का और विशलेशक के बीच में आई नाट यहां से यहां से मिल जाएगा आई नाट अपान टू अब यहां से आई टू कितना होगा तो आई टू बराबर यह आई वन कास स्क्वाइर 45 यह थिटा 45 है कास 45 का मान एक वन अपार रूट टू वन अपार रूट तो एक वज़ा दो और आई नाट अपान टू तो इस तरह सो अज़ाएगा आई नाट अपान फोर तो आई टू अपान आई नाट बराबर एक वज़ा चार तो निर्गत प्रकास की तीवर्ता प्रτα्टिसत में हो गई आई टू अपान आई नाट इन्टु हंडेड यहनी 1 by 4 into 100 याने 25 परसेंट एक पोलराइट पर समतल धुरुवित प्रकास पोलराइट की धुरुवड दिशा से 45 डिगरी और 60 डिगरी पर गिरता है पोलराइट में निर्गत प्रकास की तीवरता आपतित प्रकास की तीवरता की कितने प्रतिशत होगी थीटा 45 डिगरी है तो मैलस के नियम से i1 i cast square 45 और cast 45 वन अपान रूट 2 का स्क्वाइर तो यह मिल दाएगा 1 अपान 2 यानि i not अपान यानि i अपान 2 हो गया तो i1 अपान i बराबर 1 बटा 2 प्रतिसत में बनाएंगे तो आजाएगा 50 प्रतिसत थीटा 60 डिगरी मैलस का नियम फेरिड लगा देंगे तो i2 बराबर i cast square 60 यह हो जाएगा i by 4 और इस प्रकार से i2 अपान i का मान 1 by 4 तो जो निर्गत प्रकास की तिवरता है यह हो जाएगी 25 परसेंट तीसरा प्रकास का एक पुंच जिसकी तिवरता 10 वाट पर मीटे स्क्वाइर है तो दो प्रकास की तिवरता क्या होगी तो इस question में आप देख रहे हैं कि दिया कि दोनों polaride की धुरुमट दिशाये परस पर लंबवत हैं तो जब परस पर लंबवत हैं यानि दोनों polaride क्रासित है यानि थीटा कमा 90 डिगरी है तो मैलस के नियम से i0 cast square 90, cast 90 0 हो जाएगा इसका मतलब कि निर्गत प्रकास की तिव question no.4 एक polaride पर समतल दुरुवत प्रकास polaride की धुरुण दिशाते 30 degree के कोण पर गिरता है polaride में निर्गत प्रकास की तिवर्ता आप तिवर्ता की कितने प्रतिसत होगी चलिए निकालते हैं इसको यदि समतल दुरुवत प्रकास की तिवर्ता i है तो theta बराबर 30 degree दिया है मैलस के नियम से i1 बराबर i cast square 30, cast 30 हो गया root 3 by 2 और इसका square करेंगे तो 3 बटा 4 जाएगा यानि 3 i y 4 तो i1 अपान i बराबर 3 अपान 4 तो इसको percentage में बदल देंगे 100 से गुड़ा कर देंगे दोनों तरफ तिया जाएगा 75% question number 5 एक पुलराइड A तथा पुलराइड B क्रासित इस्तिति में है पुलराइड A पर 100 watt per meter square तिवर्ता का अध्रुवित प्रकास आप्तित होता है पुलराइड B को 30 degree घुमा देने पर पुलराइड B से निर्गत प्रकास की तिवर्ता की गड़ना कीजिए A से निर्गत प्रकास की तिवर्ता कितनी होगी तो I1 बराबर I0 upon 2 हो जाएगा और H तो 100 बटा 2 यानि 50 watt per meter square हो जाएगा दोनों पुलराइड क्रासित है अर्था 90 degree पर है तो जब B को 30 degree घुमाया गया तो दोनों पुलराइड के बीज जो कोड बनेगा 90-30 हो जाएगा यानि 60 degree तो अब पुलराइड A से निर्गत समतल धुर्यत प्रकास की तिवर्ता I1 है तो मैलस के नियम से B से निर्गत प्रकास की तिवर्ता I2 बराबर I1 कास स्क्वाइर 60 कास 60 कमाने अग बटा 2 तो यक बटा 2 2 स्क्वायर तो इक बटा चार हो गया यह इनि Mint 12.5 Apache तो क्यूश्चिन नबर 6 किसी पाढ़त माध्यम का ध्रुमन कोन साट डिंगरी है घ्यात की जिए माध्यम का अपुर्तनां और अपुर्तन कोन यह दोनों में आ मंदीत है तो धुरुमन कोड दे दिया गया है यह न बराबर 10 IP निकाल लेंगे एक दस्मनों साथ तीन दो आग जाएगा सनेल के नियम से यह न बराबर 30 दिग्री तो यहाँ पर जो अपवर्तन कोड मिलेगा यह 30 दिग्री के बराबर होगा इसे हम दूसरे तरीके से IP प्लस आर इक्वल्स टू 90 दिग्री होता है उससे भी निकाल सकते हैं Q7 दो पोलराइड A तथा B करासित इस्तिती में रखे हुए है इनके मद पोलराइड C रखा गया है जिसकी अच्छ पोलराइड A की अच्छ से 30 दिग्री जुकाव पर है A पर आपतित और ध्रुवित प्रकास की तिवर्ता आई है तो B से निग्रत प्रकास की तिवर्ता गयात कीजिए इस फिकर में आप देख रहे होंगे यहाँ पर I तो यहाँ से निकलेगा तो I A C से निकलेगा तो IC और B से निकलेगा तो IV आई से प्रकास की तिवरता जो ये बाहर निकल के आ रही है मेलस के नियम से आई ए बराबर औरेज हो जाएगा तो आई अपान टू हो जाएगा C से जो बाहर निकलेगा यह 30 डिग्री के जुका उपर है तो आई यह का से स्क्वाइर 30 का स्क्वाइर 30 रूट 3 बार 2 का स्क्वाइर हो जाएगा तो यह जाएगा 3 अपान 4 यह 3 यह अपान 8 अब यह C जो है B के साथ पोलराइट C जो है तथा B की धुर्वन दिशा के बीच जो कोण होगा यह 90 माइनस 30 यानि 60 डिग्री का होगा तो अब I B बराबर हो जाएगा यहाँ इसके सामने ती बरता कौन सी है I C तो I C कास स्क्वाइर 60 कास 61 बाई 2 बाई स्क्वाइर और I C का मान लखेंगे 3I अपान 8 तीस तरह से मिल लेगा 3I अपान 32